इस कहानी के पहले के दोनों भाग अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं सुने हैं तो वो हमारे चैनल पर अपलोड है, आप ज़रूर सुनिएगा। अवनी समीर के सामने कह देती है कि वो अक्षत से प्यार करती है और समीर उसकी टांग खिंचाई करता है और अवनी वहाँ से शर्माते हुए जाने लगती है। समीर पीछे से उसे भाभी कहकर बुलाता है, पर सामने से अक्षत आ जाता है। अब आगे अवनी पीछे जैसे ही मुड़ती है तो सामने से अक्षत आ रहा होता है और वो उससे टकरा जाती है और गिरने लगती है। तभी अक्षत उसे पकड़ लेता है और उसकी नज़रें आपस में टकरा जाती हैं। वो कुछ पल एक दूसरे को यूं ही देखते रहे। समीर उन दोनों को देखकर मुस्कुरा रहा था और उनकी एक दो फोटो भी ले ली। फिर अक्षत को होश आता है और वो अवनी से अलग होता है और अवनी से पूछता है, आप ठीक तो हैं ना? अवनी अपने बालों को अपने कान के पीछे लगाते हुए कहती है, हाँ मैं ठीक हूँ। अवनी जाने लगती है तो अक्षत उसे रोकता है और कहता है, रुक जाइए प्लीज़, दादू और दादी की एनिवर्सरी है, उन्हें अच्छा लगेगा। अवनी खुश होकर कहती है, और आपको? अक्षत कुछ नहीं कहता, बस हल्का सा मुस्कुरा कर समीर के पास चला जाता है और समीर से कहता है, भाभी किसे कह रहा था अभी? समीर मन ही मन सोचता है, मर गया रे, अब तो क्या बहाना बनाऊं। समीर अब अपने दिमाग के घोड़े दौड़ाने लगता है। तभी अवनी आ जाती है। अवनी, वो वर्षा भाभी की बात कर रहा था समीर, और समीर को आंख मारती है। समीर अब समझ जाता है कि क्या बहाना बनाना है। समीर, वो वर्षा का फ़ोन आया था, वो दो दिन में आ रही है और इस बार छुट्टियों पे गोवा चलने के लिए बोल रही थी। अक्षत मुंह बनाते हुए कहता है, मुझे कहीं नहीं जाना, तुम दोनों चले जाना, यहाँ बहुत काम है। समीर, ओए बिल गेट्स तू नहीं रहेगा तो काम बंद नहीं होगा, दादू दादी हैं यहाँ, सब संभाल लेंगे, समझ, तुझे चलना है बस, मैं कुछ नहीं जानता। अक्षत बिना किसी भाव के कहता है, ठीक है, और अपने रूम में चला जाता है। समीर अब राहत की सांस लेता है और कहता है कि आज तो तुमने बचा लिया अवनी, वरना आज पता नहीं क्या होता। अवनी शरारत भरी मुस्कान से कहती है, फिर तुम्हें भी मेरा काम करना है। समीर कहता है, अच्छा इसलिए मेरी हेल्प की, ठीक है डन, पर थोड़ा सा काम तो आज हो ही गया है। भाई ने खुद तुम्हें रोकने के लिए कहा है, आगे आगे देखो और क्या क्या होता है। समीर अवनी से कहता है कि तुम भी हमारे साथ गोवा क्यों नहीं चलती, शायद वहाँ पर कुछ हो जाए। और इतना कहकर वो गाने गाने लगता है, हम तुम एक कमरे में बंद हों और चाबी खो जाए। अवनी ने समीर को चिढ़ाते हुए कहा, फिर से शुरू हो गए।
जाऊं क्या अक्षत के पास, बता दूं उसे कि भाभी किसे कह रहे थे। समीर का बहाना बनाकर वहाँ से भाग लेता है और फिर अक्षत दादू और दादी को लेकर आता है। समीर की बाकी सब वहीं पर इकट्ठा हो जाते हैं। अक्षत कैंडल जलाने लगता है, पर उसकी नज़र सामने अवनी पर ही रहती है। आज अवनी वाइट सूट में वाइट चूड़ीदार सलवार पहना था, माथे पर एक छोटी सी काली बिंदी और हाथों में चूड़ियाँ। अक्षत बस उसे ही देखे जा रहा था। अक्षत ने माचिस की जलती तीली हाथ में पकड़ी थी, जिससे उसका हाथ जल गया और अवनी तुरंत उसकी उंगली को पकड़कर अपने मुंह में डाल लिया और फिर फूंक मारने लगी। अक्षत और बाकी सब उसे बड़े गौर से देख रहे थे। समीर को तो बड़ा मज़ा आ रहा था। दादू और दादी ने समीर से कहा, बड़ी प्यारी बच्ची है, पहले तो नहीं देखा यहाँ, कौन है ये? समीर ने कहा, बहू ही समझ लीजिए। दादू, पर किसकी? समीर ने अक्षत की तरफ उंगली करते हुए दादू और दादी को पूरी बात बता दी। दादू और दादी खुश हो गए। उन्होंने कहा, इस काम में हम भी तुम्हारे साथ हैं समीर बेटा। समीर ने कहा, आपका आशीर्वाद मिल गया है, बस अब क्या चाहिए। अवनी ने देखा सब उसे ही देख रहे हैं तो उसने अक्षत के हाथ को छोड़ दिया और अपने बाल बनाने लगी। तभी अक्षत को होश आया। अवनी ने कहा, आप ठीक तो हैं ना? अक्षत ने कहा। अवनी ने बड़े प्यार से कहा, लाइए मैं कर देती हूँ। अक्षत ने उसे माचिस पकड़ा दी और खुद दूर जाकर खड़ा हो गया। अवनी बड़े प्यार से कैंडल जला रही थी और उतने ही प्यार से अक्षत उसे बड़े गौर से देख रहा था। समीर आकर अक्षत के बगल में खड़ा हो जाता है। अवनी आज बिल्कुल उसी की तरह लग रही है ना? अक्षत तो जैसे किसी और दुनिया में था। वो हाँ में सर हिला देता है। समीर, मतलब तुझे अवनी पसंद है? अक्षत क्या कुछ भी कहता है, सोचा तो कर बोलने से पहले। और अक्षत वहाँ से भाग जाता है। समीर धीरे से कहता है, भाग ले, पर कब तक भागेगा, तेरी किस्मत अवनी ही है और एक दिन तू खुद ये बात समझ जाएगा। दादू दादी केक काटते हैं और सब उन्हें बधाइयाँ देते हैं। फिर सब लोग दादू से गाने की फरमाइश करते हैं। दादू भी दादी का हाथ पकड़कर गाने लगते हैं। जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। न कोई है न कोई था ज़िंदगी में तुम्हारे सिवा, तुम देना साथ मेरा ओ मेरे हमनवा, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। अवनी बड़े ही प्यार से अक्षत को देख रही थी और अक्षत भी अवनी को देख रहा था। उसकी आंखें नम हो गई थी। हो चांदनी जब तक रात, देता है हर कोई साथ, तुम मगर अंधेरे में ना छोड़ना मेरा हाथ। हो चांदनी जब तक रात, देता है हर कोई साथ।
गाना ख़त्म हुआ, सब दादू और दादी के लिए तालियां बजा रहे थे, पर अक्षत वहाँ नहीं था। अवनी ने उसे चारों तरफ देखा पर अक्षत उसे कहीं नहीं दिखा तो अवनी समीर के पास गई। अवनी समीर से, ये अक्षत क्यों नहीं दिखाई दे रहा है, कहाँ चला गया? समीर, ये उसकी माँ का फेवरेट गाना था, जब भी अक्षत को नींद आती आंटी यही गाना उसे सुनाती थी। अवनी हैरान होकर कहती है कि तुम तो कहते हो कि वो तुम्हारा भाई है, फिर उसकी माँ तुम्हारी आंटी कैसे हुई? और आंटी थी मतलब? मुझे सब कुछ बताओ समीर प्लीज़। समीर, मेरा पूरा नाम समीर चौहान है और अक्षत का नाम अक्षत गर्ग है। हम दोनों बचपन से ही बेस्ट फ्रेंड रहे हैं, पर दोस्त से ज़्यादा हम भाई की तरह रहते हैं। हमारी जान एक दूसरे में बसती है। जब अक्षत आठ साल का था तब एक कार एक्सीडेंट में अक्षत के माँ और पापा गुजर गए। अक्षत के पापा और मेरे पापा बहुत अच्छे दोस्त थे, तो पापा अक्षत को घर ले आए और माँ को एक और बेटा मिल गया और मुझे मेरा भाई मिल गया। पहले अक्षत हम सबसे थोड़ा सा कटा कटा रहता था, पर धीरे धीरे वो हम सबसे घुल मिल गया और आज दादू के मुंह से ये गाना सुनकर थोड़ा सा उदास हो गया, पर ठीक हो जाएगा। अवनी अपने आंसुओं को पोंछते हुए कहती है, I am sorry, मुझे पता नहीं था। समीर ने हल्की सी मुस्कान के साथ कहा, अभी तुम्हें बहुत कुछ पता नहीं है। अवनी सोचते हुए कहती है, क्या मतलब? समीर शरारत भरी मुस्कान से कहता है, धीरे धीरे सब पता चल जाएगा भाभी जी। अवनी अक्षत को इधर उधर देखते हुए कहती है, पर अक्षत गया कहाँ? समीर जाते जाते कहता है, पीछे गार्डन में होगा, अभी आ जाएगा। अवनी पीछे गार्डन में जाती है, जहां अक्षत एक लंबी सी चेयर पर उदास सा बैठा था। अवनी उसके कंधे पर हाथ रखकर पूछती है, तुम ठीक हो? अक्षत कुछ नहीं कहता तो अवनी बाहर जाने के लिए मुड़ती है और आगे जाती है। अक्षत उसका हाथ कसकर पकड़ लेता है। अक्षत का यूं हाथ पकड़ना अवनी की धड़कनें बढ़ा जाता है और उसकी सांसें ज़ोर ज़ोर से चलने लगती हैं। अवनी किसी तरह खुद को काबू में करती है। अवनी फिर से अक्षत की तरफ मुड़ती है तो अक्षत अवनी की तरफ ही देख रहा होता है और उसकी आंखों में आंसू भरे रहते हैं। अवनी को अक्षत की आंखों में आंसू देखकर बहुत तकलीफ़ हो रही थी, पर वो उसे दिलासा देने के सिवा कुछ भी नहीं कर सकती थी। अवनी भी उसके बगल में बैठ जाती है। अक्षत अब भी अवनी के हाथ को अपने हाथ से पकड़े सिर नीचे झुका कर बैठा रहता है। कुछ पल के लिए दोनों के बीच खामोशी सी छाई रहती है। अवनी प्यार से कहती है, अक्षत ये आपकी माँ का पसंदीदा गाना था ना? अक्षत कुछ नहीं कहता, बस हाँ में सिर हिला देता है। अवनी, और आपको पसंद नहीं है क्या? अक्षत, मुझे बहुत पसंद है। और इसके बाद अक्षत खामोश हो जाता है। अवनी, और और किसे पसंद है? अक्षत, उससे आपको क्या लेना देना, वैसे मैं आपसे ये सब बात ही क्यों कर रहा हूँ? अवनी, अच्छा ठीक है, मुझे कोई लेना देना नहीं है आपसे, फिर मेरा हाथ क्यों पकड़ा है आपने? अक्षत तुरंत अवनी का हाथ छोड़ देता है और सकुचाते हुए कहता है, सॉरी, वो गलती से पकड़ लिया। अवनी, आप सबसे अकड़ से बात करते हैं या फिर मैं कोई स्पेशल हूँ? अक्षत अवनी को एक नज़र देखता है और मन ही मन कहता है, तुम क्या हो मैं तुम्हें बता भी नहीं सकता। अक्षत, मैं ऐसा ही हूँ। अवनी मुस्कुराते हुए कहती है, अच्छा, चेहरा झूठ बोल सकता है पर आंखें हमेशा सच बोलती हैं। अक्षत अवनी से नज़र चुरा कर जाने लगता है और कहता है, मुझे आपसे कोई बात ही नहीं करनी। अवनी हंसते हुए, क्यों डर लगता है? क्या मुझसे ही ज़्यादा बात करोगे तो फिसल जाओगे? अक्षत खुश होते हुए, फिसलूंगा वो भी मैं, नो चांस। अवनी शरारत भरी मुस्कान के साथ कहती है, तो फिर तो फिर दोस्ती कर लो मुझसे। अक्षत कुछ सोच कर कहता है, हाँ ठीक है। अवनी खुश होकर, तो फिर दोस्ती पक्की समझूं? और अक्षत की तरफ हाथ बढ़ा देती है। अक्षत मुस्कुराता हुआ कहता है, ठीक है, डन, और अवनी से हाथ मिलाता है। फिर दोनों कुछ देर खामोश हो जाते हैं। अक्षत कुछ देर में कहता है, तुम्हें ये सब मेरे बारे में किसने बताया? समीर ने? अवनी, हाँ उसी ने बताया। अवनी उसे समझाते हुए कहती है, पर आप इस तरह दुखी होंगे तो आपकी माँ को अच्छा नहीं लगेगा, उन्हें भी तो दुख होगा। अक्षत उदास सा कहता है, जानता हूँ, पर क्या करूँ, उनकी याद आती है तो। इतना कहकर अक्षत रुक जाता है। अवनी प्यार से कहती है, पता है आप बिल्कुल अपनी माँ की तरह हैं। अक्षत हैरानी से कहता है, तुम्हें कैसे पता? अवनी इतराते हुए कहती है, मुझे सब पता है, मैं अवनी हूँ। अक्षत, तुम मुझे तुम कह सकती हो। अवनी, क्या सच में? अक्षत झूठ मूठ का नाटक करते हुए, हाँ, अब दोस्ती की है तो एक दूसरे को आप कहेंगे तो अच्छा थोड़ी लगेगा। अवनी मुस्कुराने लगती है। समीर पीछे खड़ा होकर दोनों की बातें सुन रहा था और मन ही मन खुश हो रहा था। दोनों को बातें करते करते काफ़ी देर हो गई थी। कुछ देर में अवनी का फ़ोन बजने लगा। अवनी अपना फ़ोन देखने उसमें सरिता, अवनी का माँ का कॉल था। अवनी, हाँ माँ। सरिता, कहाँ है तू, अभी तक नहीं आई, जल्दी घर आ, काफ़ी रात हो रही है। अवनी, हाँ माँ, बस मिताली आ जाए स्कूटी लेकर, उसी का इंतज़ार कर रही हूँ, वो किसी काम से घर चली गई थी और अभी तक नहीं आई। सरिता, ठीक है, तू जल्दी आ घर पे। और इतना कहकर वो फ़ोन काट देती हैं। इधर समीर पीछे से निकलकर गाना गाते हुए अक्षत के बगल में बैठ जाता है। दो दिल मिल रहे हैं मगर चुपके चुपके, सबको हो रही है खबर चुपके चुपके। अक्षत, तू यहाँ क्या कर रहा है और ये गाना क्यों गा रहा है? समीर अक्षत को छेड़ते हुए कहता है, अच्छा अवनी से अकेले में बात करना चाहता है क्या? लगता है मेरे भाई को कोई पसंद आ गया है। अक्षत झुंझुलाते हुए कहता है, पागल हो गया है, कुछ भी बोलता रहता है वो, और मैं अभी दोस्त बने हैं। समीर, क्या बात है, बड़ी दोस्ती बढ़ाई जा रही है, दोस्ती के बाद ही तो प्यार होता है। समीर अक्षत को चिढ़ाते हुए अक्षत गुस्से से कहता है, तेरा कुछ नहीं हो सकता है, पागल कहीं का। और अक्षत खड़ा होकर जाने लगता है। उधर अवनी बार बार मिताली को फ़ोन लगा रही थी पर उसका फ़ोन नहीं लग रहा था। वो परेशान सी इधर उधर घूमने लगी। समीर अक्षत से कहता है, अक्षत देख तो अवनी परेशान क्यों है? अक्षत, तू ही जाके पूछ ले, मैं पूछूंगा तो फिर से बकवास चालू कर देगा। समीर अवनी के पास जाकर कहता है, क्या हुआ, क्यों परेशान हो? अवनी परेशान होते हुए, वो माँ का कॉल आया था, वो मुझे घर बुला रही हैं। समीर हंसकर कहता है, तो फिर परेशान क्यों हो रही हो, चली जाओ घर। अवनी, लेकिन मेरी स्कूटी मिताली के पास है और वो अभी तक नहीं आई और उसका फ़ोन भी नहीं लग रहा है। समीर, बस इतनी सी बात के लिए परेशान हो रही हो, अक्षत है ना, वो तुम्हें घर छोड़ देगा। और अवनी को आंख मारता है। अवनी समझ जाती है। अवनी धीरे से कहती है, हम्म ठीक है। समीर अक्षत की तरफ देखते हुए, है ना अक्षत, तू अवनी को घर तक छोड़ आएगा ना? अक्षत असमंजस में फंसा हुआ सोचने लगता है, क्या करूं, हाँ करूं या नहीं। तभी समीर फिर से कहता है, मैं चला जाता पर मेरा अभी कुछ काम बाकी है। तो अक्षत मेरे भाई, तू प्लीज़ चला जा। अक्षत कुछ कह पाता उससे पहले ही समीर वहाँ से अंदर चला जाता है। अक्षत कुछ सोचते हुए कहता है, ठीक है चलो। अक्षत अपनी बाइक स्टार्ट करता है और अवनी से बैठने के लिए कहता है। अवनी अक्षत से थोड़ी दूर बैठती है। पीछे से समीर चुपचाप अवनी को देखता है और इशारे से कहता है, बेस्ट ऑफ लक।
अवनी भी इशारे से कहती है, thank you. Bike Akshat bike आगे बढ़ा देता है और थोड़ी स्पीड से चलाने लगता है। अक्षत, तुम्हारा घर कहाँ है? अवनी, नेरुल गली नंबर सात में। अक्षत स्पीड बढ़ा देता है। अचानक से अक्षत को सड़क पर एक गड्ढा दिखाई देता है और वो बाइक का ब्रेक लगा देता है और झटके से अवनी अक्षत के बिल्कुल पास आ जाती है और उसे पकड़ लेती है। अवनी और अक्षत एक दूसरे के बहुत करीब थे, लगभग चिपके हुए दोनों, जो दोनों की धड़कनें बढ़ाने के लिए काफ़ी था। अवनी का दिल जोरों से धड़क रहा था और उसके काबू में नहीं था। कुछ ही पलों में अवनी खुद को संभालते हुए अक्षत से थोड़ी दूर हो गई। अक्षत बाइक धीमी कर लेता है। अक्षत सकुचाते हुए अवनी से कहता है, सॉरी, वो सड़क में गड्ढा था तो अचानक से ब्रेक लगाना पड़ा। अवनी धीरे से कहती है, कोई बात नहीं। बाइक की धीमी रफ्तार और हल्की ठंडी हवा चल रही थी जो उन दोनों के गालों को छूते हुए गुजर रही थी। हवाएं जो बार बार अवनी के बालों को उड़ा रही थी और अवनी बार बार अपने बालों को संभाल रही थी। अक्षत बीच बीच में अपने बाइक में लगे शीशे में अवनी को चुपके से देख लिया करता था। अवनी अपने बालों से परेशान होते हुए कितनी प्यारी और मासूम लग रही थी। चांद की रोशनी में वो किसी एंजल से कम नहीं लग रही थी। अक्षत बार बार उसे देख रहा था और उससे रास्ता पूछने के बहाने से बातें कर रहा था। कुछ ही देर अवनी का घर आ गया और वो उतरकर अंदर जाने लगी। तभी अक्षत उसे रोकता है। आज अवनी का जादू अक्षत पर चल गया था और वो अपने होश में नहीं था। बस एक टक अवनी को देखे जा रहा था। अक्षत प्यार से कहता है, अवनी सुनो। अवनी अक्षत की तरफ मुड़कर कहती है, हाँ बोलो। अक्षत प्यार से, आज तुम बहुत सुंदर लग रही हो। अवनी हैरान सी खड़ी रह जाती है और अक्षत बाइक स्टार्ट करके वहाँ से निकल जाता है। आज के लिए इतना ही, थोड़ा रोमांस अगले भाग में।